Hello दोस्तों, फिर से एक बार आप सभी का बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत करता हूँ, क्योंकि आज मैं पहली बार बनाने जा रहा हूँ पचास किलो fish curry. ज़रा सोच कर देखिए, पचास किलो fish curry बनने वाला है, तो वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मुझे आपके लाइक और सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेट मिलती है और मुझे आपकी सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पचास किलो मछली को क्लीन करना कोई मामूली बात नहीं होता, तो इसके लिए हमने एक नया तरीका सोचा है। सबसे पहले तो हमने मछली के अंदर एक से डेढ़ किलो आटा और आधा किलो नमक अच्छी तरह से मिलाकर आधा घंटा के लिए ढक के रख दिया था। उसके बाद हमने चार लेयर में डिवाइड किया, क्योंकि पचास किलो मछली को अच्छी तरह सफाई करने के लिए मेहनत तो लगेगी ही, तो इसलिए हमने चार लेयर में डिवाइड किया कि हम चार बार इसको धोएंगे, क्योंकि फ़िश में एक्चुअली कुछ स्मेल आता है, तो नमक और आटा मिलाने से जो स्मेल होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। तो सबसे पहले हमारा काम है मछली को क्लीन करना। आप देख सकते हैं हमने चार ड्राम लिया है बड़े बड़े, और एक एक करके इस मछली को हम क्लीन करेंगे। अब इसे हम ले चलेंगे कढ़ाई के ओर, और अब बारी है मछली को फ्राई करना। तो फ्राई करने के लिए सबसे पहले हमें मछली के अंदर मिलाना पड़ेगा नमक और हल्दी। एक बार में सब फ्राई कर नहीं सकते, इसलिए बारी बारी करके फ्राई करना पड़ेगा। लेकिन मैं कोशिश करूंगा जितना जल्दी हो सके वीडियो आपको शॉर्ट के अंदर मैं दिखा सकूं। तो सबसे पहले नमक और हल्दी अच्छी तरह से मिला लेते हैं और उसके बाद छोड़ेंगे गरम गरम तेल के ऊपर, कुछ इस तरह से। एक बार में चार से पाँच किलो मछली को हम फ्राई करेंगे। ये देखिए बिल्कुल मस्त फ्राई हो चुका है। अब इसको हम उतार देंगे।
कलर देखो जी, कलर, मछली का कलर देखिए कितना गजब की बना है। तो ऑलमोस्ट हमारा मछली जो है फ्राई हो चुका है। तो दोस्तों आप बारी है इसका ग्रेवी तैयार करने के लिए। सबसे पहले हमने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट और कटी हुई टमाटर और तीन से चार किलो कटी हुई प्याज। तो छौंक लगाने के लिए हमने डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ में तेज़पत्ता और एक मुट्ठी भर साबुत लाल मिर्च और थोड़ा सा दालचीनी। अब इसे हम पाँच से सात मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम प्याज। प्याज की क्वांटिटी आप देख सकते हैं, तीन से चार किलो प्याज है, एक बाल्टी। अब इसे भी सात से आठ मिनट हमें अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए, अब हम तैयार करने जा रहे हैं खड़ा मसाला। ये है हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च और ये है कलर, जो थोड़ा सा रेड कलर जो थोड़ा सा रेड कलर के लिए डालनी पड़ती है वो कलर। अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। और उस तरफ जो हमारा प्याज का और अदरक लहसुन का जो पेस्ट भून रहे थे, अब उसके अंदर इस पानी को हम ऐड करेंगे। ये है दोस्तों सरसों का पेस्ट। कच्चा सरसों को पीस पीस कर उसका पेस्ट बनाया गया था एक गिलास। मसाला हमारा पक चुका है, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है हमने। और आप डालेंगे इसमें टमाटर, और टमाटर को भी अच्छी तरह से भून लेना है। ये है हल्दी, और अब डालना है हमें जो हमने खड़ा मसाला का पेस्ट तैयार किया था वो पेस्ट।
अब इस मसाला को हमें पंद्रह से बीस मिनट बिल्कुल अच्छी तरह से पकाना है, बिल्कुल अच्छी तरह से। और जब पक जाए तो उसके बाद हम ऐड करेंगे पानी, चार बाल्टी, एक नहीं दोस्तों, चार चार बाल्टी पानी डालना पड़ेगा, क्योंकि पचास किलो मछली है तो उसके लिए ग्रेवी जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चाहिए होगा। अब हमारा जो ग्रेवी वो तैयार हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मछली को। जिस टाइम हम मछली को ऐड कर रहे थे उस टाइम हमारा गैस का फ्लेम बिल्कुल लो था, क्योंकि हमें उस टाइम बिल्कुल भी उसको पकाना नहीं था। मछली पूरा डाल लेने के बाद हम थोड़ा सा गैस का फ्लेम हाई करेंगे और उसके पाँच मिनट बाद हमारा जो fish curry है बिल्कुल बनके तैयार है। I hope दोस्तों ये वीडियो आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे आप सबकी सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है।